क्या होगा इसे क्यों बैठी हो आंटी ने कुछ का आए गया आंटी चली गए हाँ बस दर्वादे पे जा रही है बहुत अजीब बाते करें थी बहुत ज़्यादा गुद्सें में थी मुझे नहीं लगता कि वह इस शादे को किसी भी कीमत पर कबूल करेंगे तो उन लगी है तुम अर्सलान भाई से को नहीं बात करती अर्सलान से भी मैं कोई भी बात में कर सकती क्या सोचेगा कि अभी शादी हुई नहीं इसने मेरी ममी की शिकायते लगाना शुरू कर दी हाँ के तो तुम ठीक रही हो और अम्मी और अभी को भी बताया तो वो भी परिशान हो जाएंगे तो फिर हमें क्या करना चाहिए उच्छे तो अर्सलान के साथ ही रहना है जब अर्सलान मेरे साथ है तो हमें किसी की कोई फिकर नहीं करना शुरू वैसे भी आउंटी के साथ कौन सामने रहना है हाँ चलो अल्ला सब बेढ़े करेगा इंशाला ऐसे न अर्सलान भाई की अमीना मुझे बहुत वो ड्रामों वारी साथ लगती है खुशियों को बरबाद कर देने वाली बहुत गुस्रे में थी अर्सलान बता रहे थे कि अंकल के कोई दोस्त है उनकी बेटी से उसकी शादी करवाना चाहती थी लेकिन बस मैं दर्मियान में आ गई तो वो छोटे वाले नमोने से करा देना वैसे ना मैं तो उन्हें जब भी देखती हूँ ना मुझे वो स्टोर वाला किस्सा याद आ जाते है अल्ला माफ करे बहुत खुन खान लगती है और मैं तो उन्हें से आज भी नहीं मिली तुमारी सास है तुम खुदी भुखतो लुबना वो उन्हें शादी की शॉपिंग का कह दूँ थी प्लीज तुम मेरे साथ चले जाना प्लीज देखो वो उतना तुम इससे फॉर्मैलिटी के लिए लेकर जा रही है उन्होंने खरीदना वही है जो उन्होंने पहले से सोचा हूँ और देखा हूँ है तो क्या कहूं मना कर दूँ ने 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 जाओ जरूर जाओ लेकिन अपने कान खुले रखना और मुख बंद रखना और जो जब उन्हों कहती चाहे ना बस मानते जाना अब देखो सिंदे की भर का साथ है जतना जाना होगी उतना ही अच्छा है ना कि अग्या देखो साथ तो नहीं हो ना अच्छा देखो हुष हो तुमारी शादी होने वाली है और देखना वहां पर तुम्हें किसी ने भी कुछ कहा ना तो हमें बताना ऐसा सबक सिखाएंगे ना तकि वो जिन्दकी भर ही आद्टने रखने गार्टने देखना देखने झाल